नमस्कार, आज हम लोग सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा लिखित पाठ झांसी की रानी का स्वस्वर वाचन करेंगे। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी। बूढ़े भारत में आई फिर से नई जवानी थी। गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी और दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। चमक उठी सन संतावन में वह तलवार पुरानी थी। बुंदेले हर बोलों के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। कानपुर के नाना की मुंह बोली बहन छबीली थी। लक्ष्मीबाई नाम पिता का वह संतान अकेली थी। नाना के संग पढ़ती थी वह नाना के संग खेली थी। बर्छी ढाल कृपाल कटारी उसकी यही सहेली थी। वीर शिवाजी की गाथाएं उसको याद जुबानी थी। बुंदेले हर बोलों की मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वह स्वयं वीरता की अवतार। देख मराठे पुलकित होते उनकी तलवारों की वार। नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार। सैन्य घेरना दुर्ग तोड़ना ये थे उसके प्रिय खिलवाड़। महाराष्ट्र कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी। बुंदेले हर बोलो की मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में। ब्याह हुआ रानी बन आई लक्ष्मी झांसी में। राजमहल में बजी बधाई खुशियां छाई झांसी में। शुभ भट्ट बुंदेलों की विरुद्ध दावली सी वह आई झांसी में। चित्रा ने अर्जुन को पाया शिव से मिली भवानी थी। बुंदेले हर बोलो की मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। उदित हुआ सौभाग्य मुदित महलों में उजियाली छाई। किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई।
तीर चलाने वाले कर में उसे चूड़िया कब भाई, रानी विधवा हाय। विधि को भी नहीं दया आई। निसंतान मने मरे राजा जी, निसंतान मरे राजा जी, रानी शोक समानी थी। बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मन में हर्ष आया। राज हड़प करने का उसने यह अच्छा अवसर पाया। फौरन फौजे भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया। लावारिस का वारिस बन ब्रिटिश राज्य झांसी में आया। आश्रुपूर्ण रानी ने देखा झांसी हुई वीरानी थी। बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। छिनी राजधानी दिल्ली की लिया लखनऊ बातों बात। कैद पेशवा था बिठूर में, हुआ नागपुर पर भी आघात। उदयपुर तंजौर सतारा कर्नाटक की कौन बिसात। जब की सिंध पंजाब ब्रह्म पर अभी हुआ था वज्र निपात। बंगाले मद्रास आदि की भी तो वही कहानी थी। बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। उनकी गाथा छोड़ चले हम झांसी के मैदानों में, जहां खड़ी थी लक्ष्मीबाई मर्द बने मर्दानों में। लेफ्टिनेंट वाकर आ पहुंचा आगे बढ़ा जवानों में। रानी ने तलवार खींच हुआ द्वंद आसमानों में। जख्मी होकर वाकर भागा उसे अजब हैरानी थी। बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। रानी बढ़ी काल पियाई कर सौ मील निरंतर पार। घोड़ा थक कर गिरा भूमि पर गया स्वर्ग तत्काल सीधा। यमुना तट पर अंग्रेजों ने फिर खाई रानी से हार। विजयी रानी आगे चल दी किया ग्वालियर पर भी अधिकार। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी।
अंग्रेजों के मित्र सिंधिया ने छोड़ी राजधानी थी और बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। विजय मिली पर अंग्रेजों की फिर सेना घिर आई थी। अब के जनरल स्मिथ सम्मुख था, उसने मुंह की खाई थी। काना और मंदरा सखिया रानी के संग आई थी और युद्ध क्षेत्र में उन दोनों ने भारी मार मचाई थी। पर पीछे ह्यूरोज ह्यूरोज आ गया, हाय घिरी अब रानी थी। बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। क्या खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। हमने सुनी कहानी थी, क्या खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। तो भी रानी मार काट कर चली बनी सैन्य के पार, किंतु सामने नाला आया था यह संकट विषम अपार। घोड़ा अरा नया घोड़ा था, इतने में आ गया सवार। रानी एक शत्रु बहुतेरे होने लगे वार पर वार। घायल होकर गिरी सिंघनी, उसे वीर गति पानी थी। और बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। रानी गई सिधार चिता, अब उसकी दिव्य सवारी थी। मिली तेज से तेज कि वह सच्ची अधिकारनी थी। अभी उम्र कुल तेईस की थी, मनुज नहीं अवतारनी थी। हमको जीवित करने आई बन स्वतंत्रता नारी थी। बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। दिख गई पथ सिखा गई हमको जो सीखना थी। बुंदेले हर बोलो की मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, झांसी वाली रानी थी। इस कविता में झांसी की रानी जो कि अठारह की क्रांति की महानायिका और उनके युद्ध कौशलों को और अंग्रेजों के छक्के छुड़ाने की जो ओजस्वानी सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा जनमानस में एक क्रांतिकारी फैलाव को बड़ी ही स्वतंत्रता पूर्वक पहुंचाने का काम किया और उनकी ये गाथा आज भी लोगों की जुबानी पर है।
सिंहासन हिल उठी, राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी। बूढ़े भारत में आई फिर से नई जवानी थी और गुमी हुई आज़ादी की कीमत सबने पहचानी थी और दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी। यह संघर्ष उन भारतीयों के जुबानों पर बस जाता है जो कि एक औरत मात्र तेईस वर्ष की उम्र में इस स्वतंत्रता संग्राम का शंखनाद कर कर अमर हो गई। यह कविता अपने भाव विभोर को बड़े ही मार्मिक ढंग से प्रस्तुत करती है। जय हिंद, जय भारत।